नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ, बेबाक, सत्ता का झूठ, बेनकाब। आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। आज नेशनल press day है। 16 नवंबर 1966 को भारत की प्रेस परिषद का गठन किया गया था, प्रेस काउंसिल ऑफ india का गठन किया गया था। यह एक संवैधानिक संस्था है। क्या विडंबना है कि आज जब देश में तमाम लोग press day मना रहे हैं, तमाम नेता पत्रकारों को, हमें आपको उसकी बधाई दे रहे हैं, ऐसे में भारत में जो प्रेस की स्वतंत्रता है, प्रेस की जो आज़ादी है, उसकी स्थिति बेहद दयनीय बनी हुई है। आपको हम बता दें कि 180 देशों की लिस्ट में 180 कंट्रीज की जो लिस्ट है उसमें भारत का स्थान 142 पर है। यह स्थिति भारत में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर है, लेकिन अगर हम अपने घर में देखें तो स्थिति और भयावह नजर आ रही है। प्रेस की स्वतंत्रता, प्रेस की आज़ादी शायद आज के दौर में बहुत बड़े शब्द दिखाई देते हैं और जिस तरह से हमला बहुत तीखा और सीधा हो गया है, सिर्फ पत्रकारिता या रिपोर्ट करने वाले लोगों को निशाने पे लिया जा रहा है। इसकी जो बहुत डरावनी तस्वीर दिखाई दी है वह त्रिपुरा से आई है। वहां पर दो युवा पत्रकार समृद्धि सुखिनिया और स्वर्णा झा जो एचडब्ल्यू से हैं, वह रिपोर्ट करने गई थीं। आपको हम यहां बता दें कि त्रिपुरा में बहुत सुनियोजित ढंग से मुसलमानों के खिलाफ हिंसा फैलाई गई, उन्हें निशाने पे लिया गया, मस्जिदें जलाई गईं, बहुत कुछ हुआ। लेकिन वहां की जो सरकार है वह लगातार उन लोगों को ख-, साथ खड़ी रही या उन्हें बचाती रही जो हिंसा करते रहे, लेकिन तमाम पत्रकारों को और संगठनों को उन्होंने निशाने पर लिया। ये दोनों महिला पत्रकार जो बहुत कम उम्र की हैं, बहुत जुझारू हैं, इन्होंने जब वहां से पत्रकारिता करनी शुरू की, रिपोर्ट करनी शुरू की, ग्राउंड रिपोर्ट कर रही थीं, तब से इन्हें पुलिस ने अपने रडार पर लिया। और मैं इन दोनों युवा पत्रकारों को सलाम करना चाहती हूं कि जिस दिलेरी के साथ पुलिस की सारी बर्बरता को इन्होंने झेला, इन्हें गिरफ्तार किया गया, इन्हें, अ, बिना कोई नोटिस के, बिना कोई कागज दिखाए लगातार एक निशाने पर लेते हुए जब वो, अ, त्रिपुरा से बाहर असम गई, वहां पे रातों रात इन्हें गिरफ्तार किया गया, वापस त्रिपुरा लाया गया।
इन्हें बहुत दबाव के बाद जमानत तो मिली, लेकिन हमें और आपको यह सुनना बहुत ज़रूरी है जो ये युवा पत्रकार कह रही हैं। वहां पर पुलिस की तमाम बर्बरताओं को झेलने के बाद भी जिस मजबूती से इन महिला पत्रकारों ने अपना वर्जन, अपना कथन हमारे सामने रखा है, वह हर एक भारतीय नागरिक के लिए सुनना बेहद ज़रूरी है। आइए सुनते हैं वे हमसे क्या कह रही हैं।
मैं समृद्धि सासुनिया नीलम बाजार पुलिस स्टेशन से बात कर रही हूँ। मैं और मेरी कलीग यहाँ पिछले तीन चार घंटे से यहाँ बैठे हुए हैं। करीबन दो ढाई बजे से हम यहाँ पे बैठे हुए हैं। आप देख सकते हैं छह बज रहे हैं, देख लीजिए छह दस हो रहा है। हम तीन साढ़े तीन घंटे से त्रिपुरा पुलिस का वेट कर रहे थे, वो अभी अभी आए हैं करीबन पौने पाँच बजे, नहीं पौने छह बजे, एक्चुअली पौने छह बजे हम, हमारे पास वो आए हैं। हमने उन्हें बोला सर आप पाँच मिनट रुक जाए, हमारे लॉयर्स आ रहे हैं, हम उनके साथ चलेंगे। उन्होंने बोला नहीं मैं किसी का वेट नहीं करूंगा। मैंने बोला ठीक है सर आप हमारे एफ I R copy भेज दीजिए, हम वो लॉयर्स को भेज देंगे। उन्होंने बोला मैं वो भी नहीं दूंगा आपको, मैं कुछ नहीं दूंगा आपको, यहाँ से लेके जाऊंगा। मैंने बोला सर अगर आपके पास एफ I R copy नहीं है, उन्होंने बोला मेरे पास एफ I R copy नहीं है because मैं एस्कॉर्ट टीम से हूँ, मेरे पास अथॉरिटी नहीं है। मैंने बोला सर ठीक है आपके पास कोई ऑर्डर तो होगा जो आप यहाँ पे आके असम के पुलिस स्टेशन में दिखाएंगे। उन्होंने बोला मैं आपको कुछ भी नहीं लेके दिखाऊंगा, मैं आपको यहाँ से लेके जाऊंगा। मेरा सवाल यही है, आप मुझे यहाँ से मेरे को और मेरी कलीग को सौ किलोमीटर दूर लेके जाने वाले हैं, आप यहाँ बिना किसी ऑर्डर के आता है, बिना किसी एफ I R के आता है। इस देश में कोई सिस्टम लॉ एंड ऑर्डर बचा है कि नहीं? छह बजे के बाद आप मुझे बिना किसी ऑर्डर या एफ I R के बिना दिखाए आप मुझे यहाँ से लेके जाएंगे। Being a woman, you are not allowed to do that. I, I'm nobody to teach you any law and order, but this is not true. I'm feeling very helpless. My friend is very helpless here. Please help us. Please help us to restore the law and order of this country that these policemen are trying to breach.
अब विडंबना देखिए कि आज देश में नेशनल press day मनाया जा रहा है, लेकिन जो हमारा प्रेस परिषद है उसने मीडिया पे जो हमले हो रहे हैं इनके बारे में एक बयान तक जारी नहीं किया, कोई ट्वीट नहीं किया है। सरकारों से हम क्या ही अपेक्षा करें, वह तो अलग बात है। एक तरफ हमें दिखाई दे रहा है कि त्रिपुरा हो, आसाम हो, uttar pradesh हो या देश का कोई भी हिस्सा, वहां पर सीधे-सीधे पत्रकारों को निशाने पे लिया जा रहा है। लेकिन जो प्रेस परिषद है, जो एक संवैधानिक संस्था है, जिसकी अध्यक्षता सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज करते हैं और इस समय जस्टिस चंद्रमौली प्रसाद प्रेस परिषद के चेयरमैन हैं, जब दो युवा महिला पत्रकारों पर सीधे-सीधे हमला होता है, उन्हें गिरफ्तार किया जाता है, उनके खिलाफ अनाप शनाप तमाम आरोप लगते हैं, यह हमारी जो प्रेस परिषद है, एक शब्द नहीं बोलती, कोई स्टेटमेंट जारी नहीं करती, एक ट्वीट तक करना जरूरी नहीं समझती है। इससे बड़ी विडंबना और क्या हो सकती है। यहाँ त्रिपुरा की घटना पर हमारी, आपकी, सबकी निगाह होनी बहुत जरूरी है, क्योंकि एक तरह से देखिए तो यह लोकतंत्र पर सीधा-सीधा हमला है कि दो पत्रकार जो रिपोर्ट कर रहे हैं, जो रिपोर्ट करने गई हैं, जो उनका संवैधानिक हक है, और वहां जाके वह थाने में बताती भी हैं, उनको अपने साथ लेती हैं, सारी सारी गतिविधियां वहां पर जिस तरह से रिपोर्ट होनी चाहिए उस नियम कायदे कानून के तहत वे करती हैं। लेकिन अब आप देखिए त्रिपुरा के मंत्री किस तरह से इन दोनों महिला पत्रकारों के खिलाफ बयान देते हैं। वे इन्हें एक राजनीतिक पार्टी का एजेंट बनाते हैं। यह तो शुक्र है कि एडिटर्स गिल्ड से लेकर महिला प्रेस क्लब हो, प्रेस क्लब हो, तमाम और संस्थाएं हैं जिन्होंने बहुत कड़ा विरोध किया है और सीधे-सीधे कहा है कि इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। महिला पत्रकारों को इस तरह से निशाने पर लेना गैर कानूनी है। यहां पर चर्चा थोड़ी बहुत राष्ट्रीय स्तर पर हो रही है, लेकिन अब आप देखिए बिहार के युवा पत्रकार अविनाश झा किस तरह से उनकी हत्या हुई। यह भी बहुत नौजवान पत्रकार, उनका जला हुआ शव मिला। 9 नवंबर से वह लापता थे। 12 नवंबर को 22 साल के इस पत्रकार का शव मिलता है और उसके बाद बिहार की पुलिस किस तरह से फर्जीवाड़ा करती है, दबाव पड़ता है, गिरफ्तार करती है और तब उसके बाद बयान देती है कि उसे पता नहीं कि किस आरोप में गिरफ्तार किया गया है, मामला क्या है। पूरी तरह से खुलेआम लीपापोती की कार्रवाई चल रही है, जबकि आप जानते हैं, हम जानते हैं और सबको जानना चाहिए कि ये बहादुर पत्रकार लगातार फर्जी मेडिकल क्लिनिक्स जो चल रही थी उनके खिलाफ अभियान चला रहे थे। यहाँ हम आपको दिखाएंगे उनका एक छोटा सा वीडियो जिससे बहुत साफ हो जाता है कि किस बहादुरी के साथ यह युवा पत्रकार अपना पेशेवर काम कर रहे थे और आखिरकार किन लोगों ने इन्हें निशाने पर लिया होगा।
भाई और बहनों, बेनीपट्टी में हम आज फर्जी हॉस्पिटल का भांडा फोड़ करने वाले हैं। खूनी दरिंदों का, जो मौत के सौदागर बेनीपट्टी में घूमते फिर रहे हैं, आपको हर एक जगह, हर एक चौक, हर एक चौराहे पर मिलेंगे आपको। आपको बताने के लिए बताना कि छह महीने में आठ मर्डर हुआ है बेनीपट्टी में, सिर्फ छह महीने में आठ मर्डर, जो कि ऑन रिकॉर्डेड है। उसके बाद कितने लोगों की जान चली जाती है इस हॉस्पिटलों में और किसी को कुछ पता नहीं होता। इसमें सबसे कष्टदायक वाली बात यह है कि जिस हॉस्पिटल को 28 बारह 2019 मतलब 28 दिसंबर 2019 को बंद करवा दिया गया था, उसमें उस हॉस्पिटल में आज सात जून 2006 को मरीज की मृत्यु हो जाती है, उसको कोई देखने वाला नहीं है। तो मुझे कोई सरकारी पदाधिकारी इसकी जानकारी दे कि जिसको आपने, जिस हॉस्पिटल को आपने दिसंबर महीने में बंद करवा दिया गया है, वो फिर अभी आपको चालू कैसे मिला? क्या है आपके पास में कोई जवाब? हम सबसे पहले आपको एक नोट पढ़ के बताना चाहेंगे जो कि बिहार सचिवालय से जारी किया गया। पूरा पढ़ेंगे। प्रेषक चिकित्सा पदाधिकारी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बेनीपट्टी, असैनिक शल्य चिकित्सक सह मधुबनी चिकित्सा पदाधिकारी मधुबनी, समादेश राज्य का बीस चौवालीस दो हजार चौदह, Indian Association of Pathologist and Microbiologist Bihar chapter बनाम बिहार राज्य एवं अन्य मामले जांच प्रतिवेदन के संबंध में। प्रसंग भवदीय प्रतांक बत्तीस चौहत्तर दिनांक ग्यारह बारह दो हजार उन्नीस महाशय उपयुक्त विषय संबंध में सूचित किया जाता है कि कार्यालय प्रतांक सोलह नब्बे दिनांक तेरह बारह दो हजार उन्नीस के द्वारा इस संस्थान के कार्यरत डॉक्टर प्रताप नारायण झा, जो कि डॉक्टर पी एन झा के नाम से बेनीपट्टी में मशहूर हैं, चिकित्सा पदाधिकारी एवं श्री राजेश रंजन स्वास्थ्य प्रबंधक, जो कि मेरे मैनेजर बेनी।
जब बात हम करें प्रेस फ्रीडम की, तो उसका टेस्ट केस युवा पत्रकार सिद्दीक कप्पन है और उनकी गिरफ्तारी जिस तरह से हुई 5 अक्टूबर 2020 को, uttar pradesh पुलिस ने उन्हें तब गिरफ्तार किया जब वह uttar pradesh के हाथरस में दलित लड़की के साथ हुए बलात्कार और बाद में जो उनकी मौत हुई उस पर रिपोर्ट करने जा रहे थे हाथरस। जब हम आपसे बात कर रहे हैं वह जेल में है। पाँच हजार से अधिक पन्नों की चार्जशीट दाखिल की गई है सिद्दीक कप्पन के खिलाफ। uttar pradesh सरकार पूरी कोशिश कर रही है, अब तक कामयाब रही है कि किसी भी तरह से कोई राहत इस पत्रकार को ना मिल पाए। इस पत्रकार का आरोप क्या था, इस पत्रकार का जुर्म क्या था कि वह अपने पेशे से इंसाफ करना चाह रहा था। बात सिर्फ उत्तर प्रदेशी की नहीं, कश्मीर में जिस तरह से पत्रकारों के ऊपर हमले हुए हैं, जिस तरह से उनके ऊपर सिडिशन के केसेस लगे हैं, जिस तरह से वे गिरफ्तार करके जेल में रखे गए हैं, देश का जो नॉर्थ ईस्ट है, उत्तर पूर्व, वहां पर तो पत्रकारों के ऊपर यह मेहरबानी छप्पर फाड़ कर हो रही है।
एक के बाद एक पत्रकारों के ऊपर सिडिशन के आरोप लगाए गए हैं। कश्मीरी पत्रकार आसिफ सुल्तान, जिन्हें 27 अगस्त 2018 से गिरफ्तार किया गया, तब से वह जेल में हैं। इस दौरान उन्हें यूएस मीडिया अवार्ड भी मिल गया, लेकिन रिहाई नहीं। वजह कि वह सच के साथ खड़े थे या सच को देश और दुनिया के सामने लाने का साहस कर रहे थे। लिहाजा तमाम पत्रकारों को आज की तारीख में जिस तरह से त्रिपुरा में घटनाक्रम चल रहा है, जिस तरह से दो नौजवान महिला पत्रकारों को निशाने पे लिया गया है, यह समझ लेना चाहिए कि कोई भी बचा हुआ नहीं है। यह हमला लोकतंत्र पर है और हम और आप अपने पेशे के तहत लोकतंत्र को बचाने, उसे जिंदा रखने, उसे वाइब्रेंट करने की जो कोशिश कर रहे हैं, निशाना कभी भी कोई भी बन सकता है। यह जो ओपन वॉर ऑन democracy है, इसके अलग-अलग रूप हैं, अलग-अलग रूपों में यह हमारे सामने आ रही है। किस तरह से तमाम संस्थाओं को सरकार पिट्ठू बना रही है और इसके लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसलों तक की धज्जियां उड़ रही हैं। इसकी ताज़ा मिसाल मोदी सरकार जो अध्यादेश लेकर आई है, जिसके जरिए CBI और ED के प्रमुखों के कार्यकाल को बढ़ाकर पांच साल कर दिया गया है, यह इसकी जीती जागती मिसाल है। आप और हम सोचेंगे कि आखिर CBI और ED के प्रमुखों के कार्यकाल को बढ़ाकर पांच साल क्यों किया गया और इतना बड़ा बहुमत, अकूत बहुमत होने के बावजूद, ब्रूट मेजॉरिटी है मोदी सरकार की देश की संसद में, उसके बावजूद देश की संसद को धता बताकर यह अध्यादेश क्यों लाया गया, वह भी तब जब संसद का सत्र 15-20 दिनों में शुरू ही होना है। यहां पर हम आपको बता दें कि अध्यादेश लाने में मोदी सरकार ने पिछली तमाम सरकारों के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। औसतन सात सालों का जो पूरा शासनकाल है उसमें हर साल 11 अध्यादेश लाए गए हैं। अध्यादेश यानी जहां पर सरकार अपने फैसलों के लिए संसद की अनदेखी करती है, संसद में उसे पारित कराए बगैर अध्यादेश लाती है। और यहां पर सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश रहा है ED को लेकर, बहुत ध्यान देने की बात है कि सुप्रीम कोर्ट ने अभी कुछ ही समय पहले सितंबर में सरकार को यह आदेश दिया था कि जो ED है, प्रवर्तन निदेशालय, उसके निदेशक संजय मिश्रा के कार्यकाल को नवंबर से आगे ना बढ़ाए। सितंबर में देश की सर्वोच्च अदालत यह फैसला देती है, स्पष्ट निर्देश देती है देश की सरकार को, केंद्र सरकार को। और महज दो महीने बाद ही केंद्र सरकार एक अध्यादेश जारी करके CBI और ED के प्रमुखों के कार्यकाल को पांच साल तक बढ़ाने का फैसला करती है।
और यहाँ पर हमें और आपको यह भी याद रखना चाहिए कि इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया गया है। यहाँ हम आपके साथ यह शेयर करना चाहेंगे, यह बताना चाहेंगे कि ऐसा नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट या ED को लेकर पहली बार मामला सुप्रीम कोर्ट और केंद्र सरकार के पास पहुंचा है। इससे पहले भी जब इन केंद्रीय एजेंसियों की स्वायत्तता की बात थी कि उन्हें किस तरह से पिंजड़े का तोता बना दिया गया है, इनके मुखियाओं को सरकारें अपने हित में इस्तेमाल कर रही हैं, उस समय सुप्रीम कोर्ट ने 1997 में आदेश दिया था कि इनके कार्यकाल को दो साल तक सीमित रखा जाए। विनीत नारायण की यह याचिका थी जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने सीधे-सीधे स्पष्ट निर्देश दिया था और कहा था कि दो साल से अधिक नहीं होना चाहिए ताकि हमेशा काम पारदर्शी ढंग से हो सके। विनीत नारायण आज जब ये अध्यादेश जारी होता है तब अपने को ठगा हुआ महसूस करते हैं। वह बाकायदा बयान देते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को सरकार के इस अध्यादेश पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि यह खुले तौर पर सुप्रीम कोर्ट के निर्देश, उसके पूरे के पूरे आदेश की अवहेलना है, कंटेम्प्ट ऑफ सुप्रीम कोर्ट है। लेकिन अभी तक इस दिशा में कोई कदम आगे नहीं बढ़ा है। ऐसा लग रहा है कि लोकतंत्र के जितने खेमे हैं, जितने खंबे हैं, उन सब पे एक दूसरे ढंग का नियम कायदा कानून लागू करने पर मोदी सरकार उतारू है। लोकतंत्र के खिलाफ युद्ध अलग-अलग मोर्चों से केंद्र सरकार से लेकर राज्य सरकारें छेड़ रही हैं। अलग-अलग संस्थाएं जो सरकारों से जुड़ी हुई हैं, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़ी हुई हैं, वह ज़मीन पर इसे अमल पे ला रही हैं। हमें आपको इनकी करतूतों को देखकर कई बार बहुत हैरानी होती है कि आखिर इससे क्या हासिल होगा, लेकिन इससे वह दूसरे ढंग का हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए अपनी पूरी तैयारी कर रही हैं। इसी कड़ी में भाजपा शासित राज्यों में और ख़ास तौर से गुजरात में देखिए, जिस तरह से अहमदाबाद में जो फैसला आ, सामने आया है, इससे पहले गुजरात में राजकोट, भावनगर, जूनागढ़ में सड़क किनारे मांसाहार, नॉन वेजिटेरियन फूड बेचने पर मनाही की गई थी। अब आप और हम सोच सकते हैं कि आखिर नॉनवेज खाने से किसे और क्यों परेशानी है। क्या देश का जो मेजॉरिटी है, जो बहुसंख्य आबादी है, वह शाकाहारी है?
तमाम आंकड़े इससे उलट तथ्य हमारे सामने रखते हैं। यहाँ पर नॉनवेज बहुतायत में खाया जाता है, लेकिन अचानक ही रातों रात गुजरात में इस तरह का फैसला होता है और इस तरह से हिंदू वोटों को ध्रुवीकृत करने की, कंसोलिडेट करने की कोशिश की जाती है। गुजरात के जामगढ़ में तो और भी अनूठी चीज होती है। वहां पर खुलेआम महात्मा गांधी की हत्या करने वाले नाथूराम गोडसे की का स्टैचू लगता है, उसकी मूर्ति लगती है। और इस क्रम में आप उठा के देखें तो अनगिनत घटनाएं आपको दिखाई देंगी। uttar pradesh हर मोर्चे पर होड़ लेता हुआ दिखाई देगा। uttar pradesh में कासगंज में जिस तरह से एक मुस्लिम नौजवान की पुलिस हिरासत में हत्या की गई, जिसे बाद में आत्महत्या के तौर पर पेश किया गया और यह बताया गया कि दो फीट ऊंचे टोटी से अपना गला फांस कर उसने आत्महत्या कर ली। यह सारी चीजें हमारे इस लोकतांत्रिक देश में हो रही हैं, जहां पर हम और आप जब इन्हें पढ़ते हैं, जब इन्हें सुनते हैं, तो लगता है कि यह कल्पना से परे की चीजें हैं। अंत में हम श्रद्धांजलि देना चाहेंगे एक ऐसी लेखिका को जिन्होंने हिंदी साहित्य जगत में एक अलग मुकाम हासिल किया। पितृसत्ता से अपने जीवन में और साहित्यिक जगत में बहुत जबरदस्त लड़ाई लड़ी मन्नू भंडारी ने। मन्नू भंडारी 90 साल की उम्र में बहुत लंबा सृजनात्मक जीवन जीते हुए 15 नवंबर 2021 को हमारा साथ छोड़ गईं। उनके उपन्यासों की लिस्ट बहुत लंबी है, कहानियां बहुत जबरदस्त दिल को छूने वाली हैं, चाहे वो एक इंच मुस्कान हो, आपका बंटी हो। लेकिन यहाँ जो खास ध्यान देने वाली बात है वह है उनका उपन्यास महाभोज, जो 1979 में आया। महाभोज उपन्यास खास ध्यान देने योग्य है। यह मन्नू भंडारी के लेखन का अलग ढंग का विस्तार है, इसने एक अलग लकीर खींची। यह पटना के बेलची गांव में दलितों के नरसंहार पर आधारित उपन्यास है। जिस तरह से मन्नू भंडारी ने अपने जीवन में, अपने कथा साहित्य में पितृसत्ता को चुनौती दी, नए ढंग का वितान रचा, नए ढंग से मानव संबंधों को देखा, उसके लिए उन्हें सलाम। मन्नू भंडारी को विनम्र श्रद्धांजलि देते हुए एक बात जो बहुत ज़रूरी है उन्हें याद करने के लिए कि हमें हर हाल में पूरी हिम्मत के साथ हर तरह के अन्याय के खिलाफ खड़ा होना बेहद ज़रूरी है और जो हमारा सच है उसे दुनिया के सामने निर्भीकता से रखना बेहद ज़रूरी है। यह शायद आज के दौर में तमाम लोगों के लिए सबसे बड़ी सीख है जो मन्नू भंडारी हमें दे गई हैं। शुक्रिया।